अब विनेश फोगाट नहीं खेल पाएंगी ओलम्पिक में विनेश फोगाट आयोगे घोशित हो चुकी है ओबरवेट की वजह से विनेश फोगाट आयोगे घोशित हुई है अब यहाली में उनोंने यूबा की एक हिलाडी को हराया हाला की उमीद थी कि विनेश फोगाट गोल्ड मेडल लेकर आएंगी लेकिन अब वो फाइनल से बाहर हो चुकी है माज 50 ग्राम ज़ादा आया है उनके मौजूदा वेट से फाइनल मुकाबला विनेश फोगाट नहीं खेल पाएंगी ओवरवेट की वजह से वो फाइनल्स नहीं खेल पाएंगी 50 किलो काटिगीरी में उनका चैन हुआ और उनोंने बहुत ही शानदार मुकाबला खेला वीटे मैच्चेस में लेकिन अब वो नहीं खेल पाएंगी फाइनल्स नहीं खेल पाएंगी 50 किलो वजन उनका 50 ग्राम माफ की जगब वजन उनका मौजुदा वजन से ज़ादा आया और इस वजह से वो फाइनल से बाहार हो गई है हालाकि निराशा हाथ लगी है वेट की वजह से लेकिन उनके बीते जो दो मैच्चेज हैं वो काफी शांदार रहे हैं पारस ओलंपिक्स में दो पदक जीतकर इतिहास रचने वाली भारतिये शूटर मनु भाकर स्वदीश लोट आई है मनु का दिली एडपोर्ट पर जोरदार स्वागत हुआ है एडपोर्ट से बाहर आती ही मनु के माता पिता ने उन्हें गले लगा कर उनका माता चूम लिया मनु के साथ उनके कोट जस्पाल राना का भी जोरदार स्वागत हुआ है मनु भाकर ओलंपिक्स में मैडल जीतने वाली पहली महिला शूटर बनी है मनु भाकर ने 10 मिटर एर पिस्टल के महिला और मिक्स्द टीम इवेंट में दो ब्रॉंज मैडल जीते हैं मनु भाकर एक ही ओलंपिक्स में दो मैडल जीतने वाली पहली भारतिय खिलाडी भी बनी है मनु भाकर ने शूटिंग में 12 साल बाद भारत को पदक दिलाया है मनु से पहले नॉर्मन, प्रिचर्ड, सुशील कुमार और पीवी सिंधु ही ओलंपिक्स में दो मैडल जीत पाए हैं मनु पारिस ओलंपिक्स की क्लोजिंग सरमनी में भारत की भज़वाहत होंगी मनु भाकर रविवार को होने वाले क्लोजिंग सरमनी के लिए वापस पारिस भी जाएंगी लेकिन उसके पहले भारत लॉक्टे की ये देखे तस्वीर जहां भारतिया खिलाडियों का जोरदार स्वागत किया जा रहा है और ये खुशी का पल है ये गौर्वानमित हो जाने बाला पल है जब हमारे भारत के खिलाडी जो है आने देशों में जाकर भारत का नाम रौशन कर रही है कई रेकार्ड्स बना रही है इतिहास रच रही है उन में से एक नाम मनु भाकर का भी जो पहुची दिल्ली तो उनके माता पिता, उनके स्वागत के लिए वहाँ पर मौजूद थे और जैसे की भावनाओं में बेहते हुए भी कई नजर आये परिवार के लोग, माता पिता और साथी उनके गुरु उनके कोच भी दिलिया अरपोर्ट पर मौजूद थे फूल माला के साथ उनका स्वागत किया गया